पच्चों आपका स्वागत है मेरा यूटीब चैनल मैट सु तमर्जा में इस वीडियो में हम क्लास टेंट मैट का सतर दो हजार बाइस तैस का चैप्टर वन से संबंदित कि टॉपिक लेकर के उपस्थित हूं जैसा कि आपको ग्यात है जो सिवी यसी ने सतर दो हजार बाइस तैस के लिए स्लेवस जारी कर दिया है स्लेवस में कुछ पार्ट रखा है कुछ डिलीट कर दिया गया है और यह चैनल के प्रस्ट इसमें से आते हैं तो हमारी क्या एस ट्रेट जी हो कि यह 6 के 6 नंबर हमारे पूरे आ जाए उसके लिए जरूरी है जो हम पता करें जो कि शिवी यसी ने क्या डिलीट किया है और हम हमें क्या पढ़ना है तो हम उसी पर फोकस करेंगे जो आना है तो इस वीडियो में हम यही बात बताने जा रहे हैं जो चैप्टर नंबर वन में कितनी तयारी करें जो आप 6 के 6 नंबर प्राप्ट कर सकें सबसे पहले देखते हैं जो कि डिलीट क्या क्या किया गया है योकलीड डिवीजन लेमा है कि और डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ओप रैस्णल लंबर्स इंटर्प टर्मिंटिंग एंड नन-टर्मिंटिंग यानि युकलिट विवाजन प्रमेई का और दसंबलब का निरूपन किसी रेशनल लंबर जिसको परमेशंख्या कहते तो परमेशंख्या का दसंबलब निरूपन सांट या सांट के रूप में हम लिखते थे तो वो नहीं आएगा तो आएए देखे इस पे आधारित कौन-कौ सा एक्सरसाइज बनता है हम हमें जैसे की पता है जो कि चैप्टर वन में आपको एंसी आर्टी में कुल चार एक्सरसाइज है 1.1 1.2 1.3 1.4 बारी बारी से हम उस चैप्टर को अब लोग कन करते हैं देखते हैं क्या आएगा क्या नहीं आएगा यहां पे चैप्टर 1.1 है जिसमें आपको दिया है युक्लीड डिविजन अल्गोरिथम का यूज करते हुए आपको एच्ची एफ और ल्सी एम ग्याद करना है तो यह युक्लीड विवाजन प्रमेई का द्वारा आपको इसको एच्ची एप निकालने के लिए नहीं पूछा जाएगा तो इस पर आदारित यह सबार यानि यह चैप्टर नहीं आएगा एच्ची एप निकालने के लिए और भी विधिया है वो पूछा जा सकते हैं नंबर यह हो सकते हैं लेकिन इस विधी द्वारा इस में यह नहीं पुझेगा इसको पूछा जा सकता है लेकिन इस विधी से दूसरे विधी से पूछा जा सकता है तो कि आप दूसरी विधी कौन सी है उस पर भी चर्चा हम करेंगे कि नेक्स्ट एक्सरसाइज देखते हैं अब अगला आता है फंडामेंटल थ्योरम आरिथमेटिक यह पूछा जाएगा इस विधी से पूछा जाएगा फंडामेंटल थ्योरम आरिथमेटिक आधार पर ही प्राइम फेक्टराइजेशन मेथड अभाज गुनन खंड विधी हो अब याल्सिम निकालना तो यह फूछा जाएगा है 1.1 नहीं आए मड़ियन देखते हैं 10 एक्षर्साइज है आपका 1.3 जो बहुत इंपोर्टेंट है यह हर बार पूछा जाता है यह सवाल इस तरह के irrational नंबर पूछा जाता है तो इसकी तयारी अवस्य करें यह हमेशा तो इसकी तयारी वेल इंपोर्टेंट है अब नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वर्ट्वांट फोर है जो आपको कि यह रैसनल रैसनल नंबर का डेस्मल रिप्रेजेंटेशन पूछता है टर्मीनेटिंटिंग यानि दसमलब परमे संख्या का दसमलब निरूपन सांट और असांट के रूप में कितने अंक बाद सांट होगा कितने अंक असांट बाद असांट होगा तो ये नहीं पूछा जाएगा तो इस प्रकार हम कंक्लूजन पे चलते हैं कंक्लूजन पे चलते हैं जो 1.1 की तयारी नहीं करनी है 1.14 की नहीं करनी है अब हमारे पास बचा 1.2 और 1.3 तो इसमें क्या-क्या पूछा जाएगा उस पे भी चर्चा कर ले तो सबसे पहले हमारा जो है सबसे पहले fundamental theorem of arithmetic अंग गनित का आधारभूत प्रमे यह आए यह है जो थोड़ा साई है एक तीन-चार लाइन में आप उसको समझ सकते हैं उसके बाद HCF और LCM यह पूछा जाएगा वो प्राइम फेक्टराइजेशन मेथड के द्वारा आपसे पूछा जाएगा अब आज गुननखंड विधी द्वारा कि HCF और LCM के बीच में रिलेशन भी निकालने के लिए दिया जाएगा तो यानि उस पर ध्यान देना है और तीसरा वह जो सबसे महत्वपूर्ण है जो कि यह पूछा जाता है अपर मे संख्या पूछा लंबर या अपर में संख्या सिद्ध करना यह बहुत इंपोर्टेंट है तो इस पर हमारा ध्यान होना चाहिए नेक्स्ट वीडियो में हम और भी टॉपिक का क्लियर करते जाएंगे अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें